Hello everyone, welcome to evergreenstudy। तो आज की वीडियो के अंदर हम BA programme 3rd semester history की बुक की यूनिट थर्ड का फोर्थ पार्ट करने वाले हैं, foundation expansion and consolidation of the Mughal state century 16 to 17। तो अभी तक हमने किस प्रकार से देख लिया, अलग-अलग रूलर्स आते हैं, वो राज करते हैं। हमने थर्ड पार्ट में रीड किया था कि किस प्रकार जो अकबर द्वारा अपना साम्राज्य को एक्सपेंशन किया जाता है। अब हम इस वीडियो के अंदर रीड करने वाले हैं कि जो अकबर द्वारा किस प्रकार से पॉलिसी थी, उसकी रिलीजन के नाम पर किस प्रकार की पॉलिसी थी, उसका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ये सारी चीज़ें हम इसी वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। Let's start our topic. तो सबसे पहले हम रिलीजन पॉलिसी देखने वाले हैं, धर्म से रिलेटेड उसकी किस प्रकार से पॉलिसी थी अकबर की। The policy introduced by Akbar treat every religion with respect and equality. तो जो अकबर, जो हर एक जो धर्म होता था, अकबर सभी जो धर्म को इक्वली ट्रीट करता था, उसकी रिस्पेक्ट करता था, वो कोई भी धर्म हो। तो आप देख सकते हो कि अकबर एक ऐसे रूलर थे जिन्होंने सभी जो धर्मों की इक्वलिटी करी, मतलब अच्छा रिस्पेक्ट दी उन्होंने, ठीक है। He always try to maintain peace. तो वो अपने पूरे साम्राज्य में शांति बनाए रखने के लिए जो सभी धर्मों को इक्वलिटी मानते थे, इसलिए उन्होंने क्या करा था, जो जजिया कर होता था, एक जजिया कर होता था जो कि हिंदू लोगों पर लगाया जाता था। यदि आप एक हिंदू और आपको एक यात्रा करनी है, तीर्थ यात्रा करनी है, तो आपको जजिया कर देना होगा। तो अकबर ने उसको भी अबोलिश करवा दिया था कि सभी जो लोग इक्वल हैं, किसी को भी जजिया कर देने की जरूरत नहीं है, जैसे हिंदू पे लगाया जाता था, लेकिन अकबर ने उसको अबोलिश करवा दिया था। तो वो हर एक लोगों की फेथ, जो डिफरेंट डिफरेंट फेथ होती थी, उसकी रिस्पेक्ट करता था। ही ऑलवेज फाउंड ए, उन्होंने क्या करा, he always founded a new religion. तो उन्होंने एक नया रिलीजन फाउंड करा, एक नया धर्म मतलब फाउंड करा उन्होंने। उस धर्म का नाम था दीन-ए-इलाही। तो दीन-ए-इलाही में क्या था, वो जो सभी जो लोग होते हैं जो कि एक मतलब सभी दो धर्मों को इक्वल मानते हैं, वो चुन सकते थे दीन-ए-इलाही को। तो अकबर ने वो धर्म को इंट्रोड्यूस करा, लेकिन इसके अंदर कोई नहीं गया, खाली जो बीरबल और अकबर ही गए इसके अंदर। तो आप देख सकते हो कि जो मान सिंह है, जो उनके फेवरेट थे अकबर के, वो तक नहीं गए। बैरम खान, जोधाबाई, ये कोई नहीं गया। दीन-ए-इलाही के अंदर एक बीरबल थे, वही गए। तो अब उसकी रिलीजन पॉलिसी देख ली है। अब देखते हैं जो अकबर के नौ रतन थे, जिसे नौ जेम्स, नाइन जेम्स के नाम से भी जाना जाता है। तो जो नाइन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पीपल थे जो अकबर के कोर्ट में, उन्हें नौ रत्न बोला जाता, जो कि इम्पोर्टेंट थे अकबर के लिए। तो वो रा-, उनके जो नौ रत्न है वो राजा बीरबल है, तानसेन है, अबुल फजल है, मान सिंह है, टोडरमल है, ये अलग-अलग है, खाना खाने खाना है, तो ये अलग-अलग जो, अ, जो लोग हैं वो उनके नौ रत्न में आते हैं, जो कि इम्पोर्टेंट होते थे।
अब उसका एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं अकबर के टाइम पीरियड में किस प्रकार का एडमिनिस्ट्रेशन था। तो अकबर एक ग्रेटेस्ट अचीवमेंट ये है अकबर की कि उन्होंने एक एक्सीलेंट एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम बनाया। उनके फीचर क्या थे कि सबसे पहले वो क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे। किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन में कोई भी काम, कोई भी पॉलिसीज, कोई भी लॉ लगाने तो प्लानिंग की जाएगी, ऑर्गेनाइजेशन की जाएगी, फिर कमांडिंग कौन संभालेंगे ये तय किया जाएगा, फिर उसकी कोऑर्डिनेशन देखी जाएगी और फिर कंट्रोल किसके हाथ में होगा। ये सारी चीज़ें वो मतलब एक सीरियल वाइज करते थे कि पहले ये काम होगा, ये होगा, उसके अकॉर्डिंग करते थे। इसलिए क्या माना जाता है कि एक एक्सीलेंट अचीवमेंट माना जाता है एडमिनिस्ट्रेशन के अकबर को। ठीक है, अब हम देखते हैं लैंड रिवेन्यू का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था अकबर का। Akbar land revenue policy was framed by Raja Todarmal. तो जो लैंड रिवेन्यू जो सिस्टम है, जो लैंड होती है हमारी, जो ज़मीन का कर होता था वो तय किया गया था राजा टोडरमल, जो कि अकबर के टाइम पीरियड में कौन थे, जो कर वगैरह का मापन था वो सारा राजा टोडरमल ही करते थे। तो जो लैंड रिवेन्यू जो था अकबर के टाइम पीरियड में जो राजा टोडरमल ने बनाया था, उससे पहले भी कुछ थे जो कि अकबर थे, जैसे कि बहुत सारे रूलर थे, जैसे हुमायूं था। उन्होंने क्या करा था, जो शेरशाह ने जो भी बनाया था, जो भी लैंड रिवेन्यू था उसके अकॉर्डिंग चल रहा था, क्योंकि हुमायूं का टाइम पीरियड थोड़ा था, एक साल का ही था। फिर अकबर भी वही अपना रहा था, लेकिन उसने थोड़ा बहुत क्या लग रहा था कि कुछ इसके अंदर गड़बड़ी हो रही है लैंड रिवेन्यू के अंदर। तो अकबर ने खुद का, उसने सोचा है कि मैं खुद क्या बनाऊं, एक लैंड रिवेन्यू सिस्टम बनाऊं जिसमें कि सारा जो सिस्टम है अच्छी तरीके से चल जाएगा। तो उन्होंने एक आंगूज करके एक सिस्टम बनाया। आंगूज क्या था, जो कि जो सिस्टम होता था वो एक साल के अंदर आपको एक लैंड रिवेन्यू है वो तय किया जाएगा कि आपके अंदर एक साल के अंदर कितनी पैदावार है, उसके अकॉर्डिंग आपको टैक्स देना पड़ेगा, ये था। लेकिन क्या होता था, जो एक साल के अंदर जो बहुत महँगा पड़ जाता था राज अकबर को, क्योंकि आप एक साल में दोबारा उस वहाँ जाओगे, दोबारा जाओगे तो उन्हें मुश्किल पड़ जाता था। इसलिए जो राजा टोडरमल लेके आते हैं दस साल का प्लान, जो जब्ती सिस्टम बोला जाता है कि हम क्या करेंगे, दस साल में वहाँ पर जाएँगे और मेजरमेंट करेंगे, हर एक खेती होगी उसका एक किसान है, एक किसान के देखा कि कितनी खेती पैदावार हुई है, कोई भी अनाज की, किसी भी क्रियल्स की, पल्सेस की, किसी चीज़ की भी हुई है, तो उसको मेज़र किया जाएगा और आपको दस साल तक वैसा ही टैक्स देना पड़ेगा। तो ये होता था जब्ती सिस्टम के अंदर। अब इंग्लिश में रीड करेंगे जब आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाएगा। अकबर लैंड रेवेन्यू पॉलिसी, वो जो लैंड रेवेन्यू का जो भी पॉलिसी थी वो राजा टोडरमल ने बनाई थी। तो मैंने आपको बताया था आंगूस करके, आंगूस होता था जो एक साल के लिए तय किया जाता था, जो कि अच्छा नहीं था, क्योंकि कई बार क्या होते थे, जो अंगूज होते थे, अंगूज क्या होता था, एक साल की जो पैदावार होती थी उसको माना जाता था। लेकिन क्या होता था, जो बेईमान होता था, बेईमान एक व्यक्ति होते थे, बेईमान एक व्यक्ति होते थे जो उनके अंदर कंट्रोल रखते थे, एक एक साल के अंदर आपको ये लैंड रेवेन्यू यहाँ से इकट्ठा करके आना और मेजरमेंट करना है, तो वो कई बार बेईमानी कर देते थे और अकबर को लैंड रेवेन्यू है वो कम पहुँचता था। तो इस प्रकार से जो राजा टोडरमल ने दस सालों के लिए जो क्रॉप का सर्वे स्टार्ट करवा दिया गया था, जैसे कि उन्होंने ये स्टार्ट करा था फिफ्टी सेवेंटी के अंदर और फिफ्टी एट्टी के अंदर दोबारा से लैंड रेवेन्यू मेजरमेंट का सर्वे दोबारा से होगा। तो इसको जब्ती सिस्टम बोला जाता था और जब्ती सिस्टम में कुछ कमियां थी जो कि बाद में जाकर ठीक हो गई, वो दासाला सिस्टम बोला जाता है। मतलब बेसिकली जब्ती सिस्टम को ही दासाला सिस्टम बोला जाता है, क्योंकि जो जब्ती सिस्टम के अंदर कुछ कमियां थी उनको ठीक करा दासाला सिस्टम के अंदर। On this basic tax was fix, जो टैक्स होते थे फिक्स होते थे, आपको दस साल के अंदर है वो ही टैक्स देना पड़ेगा। ईच प्रोविंस वर डिवाइड, जो हर एक जो स्टेट होता था, प्रोविंस मतलब स्टेट, जो स्टेट होता था revenue circle with own rate of revenue. तो यदि आप एक जगह पर हो जहाँ पर काली मिट्टी ज़्यादा होती है तो आप वहाँ पर वो खेती करोगे, लेकिन आपकी वहाँ पर पैदावार कम हो रही है तो क्या होगा, वहाँ का लैंड रिवेन्यू आपको कम देना पड़ेगा। वहीं आप पंजाब में देखो, हरियाणा में देखो, वहाँ पर खेती ज़्यादा हो सकती है तो वहाँ का लैंड रिवेन्यू ज़्यादा होता था। तो इस प्रकार से अलग-अलग प्रोविजन होते थे, वहाँ पर अलग-अलग टैक्स होते थे अलग-अलग इंडिविजुअल क्रॉप पे। तो इस प्रकार से खेती का मेजरमेंट किया जाता था। दस साल के लिए तो होता था, उसके साथ ही टैक्स को इस तरीके से तय किया जाता था। जो कुछ जो लैंड होती थी जिसे हम प्लोज बोला जाता था उस समय में, प्लोज क्या होता था, जो कि हर एक साल के अंदर उसमें खेती होगी। जैसे कई एक क्या ज़मीन होते हैं जहाँ पर लगातार आप एक साल में खेती करी, दोबारा दूसरे साल में भी होगी, तो हर एक साल में अलग-अलग खेती हो सकती है। तो ऐसी खेती के लिए आपको ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा। फिर होती थी परोती। परोती होती थी कि आपको एक ज़मीन है, ज़मीन पे दो साल, एक साल आपने खेती करी तो दो साल उसको खाली छोड़ना पड़ेगा, फिर दोबारा लगानी पड़ेगी, फिर दो साल छोड़ना पड़ेगा, तो उसको क्या बोला जाता था, परोती बोला जाता था। चच्चर उस ज़मीन को बोला जाता था जो तीन से चार साल में होता था और जिसका लैंड वैल्यू बिल्कुल कम होता था। तीन से चार साल आपको वेट करना पड़ता था, then आप खेती कर सकते थे, क्योंकि वो न्यूट्रिशन प्राप्त कर लेगा ना दोबारा से। फिर जो चौथी होती थी बंजर भूमि होती थी, जिसमें भी कि बिल्कुल जो रिवेन्यू होता था बिल्कुल कम होता था इसका। जो यदि आप खेती कर रहे हो बंजर भूमि पे तो आपको लैंड रिवेन्यू कम होगा, क्योंकि वहाँ पर पैदावार भी तो कम ही होगी और आप पाँच साल में या पाँच से ज़्यादा सालों में वो खेती करोगे वहाँ पर, तो आपका लैंड रिवेन्यू भी कम होगा, तो आप लैंड रिवेन्यू भी कम ही दोगे राजा को भी, ठीक है। तो इस प्रकार से डिवाइड किया जाता था। और जो अकबर ने ये बोला था कि मुझे जो भी होगा जनरली वो कैश में दिया जाएगा लैंड रिवेन्यू।
अब सेंटर एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं अकबर के टाइम पीरियड का। तो जो सेंटर में जो हेड होते हैं वो अकबर होते हैं और उनके नीचे टीम मिनिस्टर होते हैं। जस्ट लाइक अब पहले क्या है यहाँ पर अकबर, अकबर के नीचे बहुत सारे मिनिस्टर होंगे और जो मिनिस्टर होंगे उनको भी बहुत सारी कैटेगरी में डिवाइड कर रखा था। जैसे कमांडर इन चीफ होते थे जो कि आर्मी फोर्स को ध्यान रखते थे, वही एक मिनिस्टर कौन होंगे, कमांडर इन चीफ हो गए। और सेकंड होते थे सुप्रीम जज होते थे जो जस्टिस न्याय वगैरह का काम करा करते थे। तो आप देख रहे हो कि ये एग्जाम्पल लिया गया है कि बहुत सारी टीम के मिनिस्टर, जैसे लैंड रेवेन्यू के अलग मिनिस्टर होते होंगे, अलग-अलग टाइम के अलग-अलग मिनिस्टर होंगे। जैसे कमांडर ऑफ चीफ के क्या होंगे, आर्मी के जो फोर्स के जो मिनिस्टर होंगे। सुप्रीम जज के कौन होंगे, जो जस्टिस वगैरह संभालेंगे, और इनके नीचे और भी व्यक्ति होंगे मिनिस्टरों के नीचे, ठीक है। His word was law, तो जो सुप्रीम जज होते थे उनके लो होते थे, तो उनके अकॉर्डिंग वहाँ पर काम होता था किसी भी पर्सन का कि क्या करना क्या नहीं, ठीक है। अब प्रोविंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं कि जो प्रांत में किस प्रकार का एडमिनिस्ट्रेशन था। जिस प्रकार हमारी स्टेट बोला जाता है ना, तो उसी तरीके से वहाँ पर क्या होता था, प्रोविंसन होते थे। तो in order to carry out the administration effective the emperor वो डिवाइड, तो पंद्रह भागों में डिवाइड। जैसे प्रोविंशन होता है, जैसे हमारे यहाँ पर क्या होता है, पूरा इंडिया हो गया, बहुत सारे स्टेट डिवाइड होते हैं, तो वो पंद्रह में डिवाइड थे। किसमें, पंद्रह डिवीजन होते थे जिन्हें सुबास बोला जाता था, ठीक है। A governor was in the charge of each सूबा, जो सूबा होता था अलग पंद्रह होते थे, तो प-, एक पे एक गवर्नर है, दूसरे पे दूसरा। जिस प्रकार हमारे अलग-अलग स्टेट होते हैं, अलग-अलग गवर्नर राज करते थे, उसी प्रकार से राज कर रहे थे। दी सूबाज वर डिवाइड इंटू, और जो सूबा जो स्टेट होते थे बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट होती थी, और डिस्ट्रिक्ट के नीचे परगनाज होते थे, मतलब विलेजेस होते थे। तो जिस प्रकार हमने रीड किया था प्रीवियस चैप्टर के अंदर, उसी तरीके से ये भी, ठीक है। ऑफिशियली वर्क केयरफुली अपॉइंटेड, जो ऑफिसर्स होते थे वो केयरफुली अपॉइंट किए जाते थे, उनकी पेड सैलरी पे डिपेंड करता था कि यदि कोई व्यक्ति या ज़्यादा काम करता है तो उसकी सैलरी ज़्यादा होगी एज़ कंपेयर टू लो जो काम करता है, ठीक है। ऑफिशियल हु वर्क वेल और रिवॉर्ड दिया जाता था और लैंड वगैरह भी ग्रांट किए जाते थे। तो हमने देखा कि क्या होता था, पहले स्टेट, स्टेट को उन्होंने क्या बोला है, सुबास बोला है, हर एक सूबा पर गवर्नर होगा, और सूबास के नीचे क्या होते थे, डिस्ट्रिक्ट होते थे, और डिस्ट्रिक्ट के नीचे क्या होता था, परगनाज होते थे, जिन्हें हम विलेजेस बोलते हैं। mansabdari system, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, mansabdari system. तो mansabdari system क्या होता था, the mansabdari was a military unit within the administration system of Mughal empire introduce by. तो ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो mansabdari system है ये अकबर द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था Mughal Empire के अंदर, जो कि मिलिट्री यूनिट को डिफाइन करता, मतलब मनसब एक पोस्ट होती थी, एक रैंक होती थी किसी भी व्यक्ति को देना।
दी वर्ड मनसब, जो मनसब होता था इसका अरेबिक ओरिजिन है, जिसका मतलब होता है रैंक पोजीशन। जस्ट एक व्यक्ति बहुत अच्छा काम कर रहा है तो हम इसको एक अच्छी रैंक दे देते हैं, अच्छी पोजीशन दे देते हैं और उसको बहुत अच्छी सैलरी भी दे देते हैं। ये होती है mansabdari system, ठीक है। The system determine the rank of status of government officer and military. यदि आप एक मिलिट्री में तो आपको बहुत ज़्यादा पोस्ट मिलेगी, गवर्नमेंट में काम करते हो आपको ज़्यादा पोस्ट मिलेगी। तो ये अकबर ने स्टार्ट किया था। यदि हम उसको अच्छी अच्छी, अकबर ने क्यों स्टार्ट किया था ये? अकबर का स्टार्ट करने का ये मोटिव था, यदि कोई व्यक्ति है अच्छा काम करा तो हम उसको अच्छी सी रैंक दे दो, अच्छा सा मनसब दे दो, मतलब एक रैंक होता है मनसब का मतलब, एक पोजीशन दे दो, जिससे कि क्या करेगा वो और ज़्यादा इफेक्टिव होके काम करेगा मेरे लिए। तो इस प्रकार से मनसब दिया जाता था। तो मनसब दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। मनसब एक जाट होता है, एक सवार होता है। जाट क्या होता था, एक इंडिकेटेड रैंक ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है, जो हमने देखा ना अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन में डिवाइड था पूरा साम्राज्य, तो उसमें जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो पोस्ट दी जाती थी उसे जाट बोला जाता था और उनकी सैलरी भी ज़्यादा होती थी। और सवार क्या होते थे, जो घुड़सवारों को ये रैंक दी जाती थी। सवार जो होते थे, मैंने क्या बताया, जो मन, जो मनसबदारी होते थे, मनसब होती थी, ये दो पार्ट में डिवाइड है, एक है जाट और एक है सवार। तो जो जाट होती थी ये एडमिनिस्ट्रेशन पे दिया जाता था, एडमिनिस्ट्रेशन जो व्यक्ति संभाल रहे हैं उसको ये रैंक दी जाती थी। और जो सवार होते थे, जो घुड़सवार होते थे, उनको दिया जाता था ये, ठीक है। सवार दी रिप्रेजेंट द रैंक को दिया जाता था, मतलब कि जो घुड़सवार की रैंक को दिया जाता था। ये डिनोट द नंबर, यदि आपके पास बहुत ज़्यादा घोड़े हैं तो आपकी अच्छी रैंक मानी जाएगी सवार की अकॉर्डिंग, ठीक है। एक मिनट दोबारा समझा देती हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। जो mansabdari system होता है एक अरेबिक ओरिजिन वर्ड है जिसका मतलब होता है रैंक और पोजीशन। तो इसमें ये माना जाता है जो mansabdari system में एक रैंक दी जाती है किसी भी व्यक्ति को, कोई भी पोजीशन दी जाती है जिससे कि वो और ज़्यादा काम करे। तो जो मनसब होते हैं ये टू पार्ट्स में डिवाइड है, फर्स्ट वन इज जाट और सेकंड वन इज सवार। तो जाट, जो जाट जो रैंक होती थी उनको दिया जाता था जो कि एडमिनिस्ट्रेशन में काम करते थे और उनकी जो सैलरी होती थी वो बहुत ज़्यादा होती थी। जो सवार होता था उनमें क्लेवरी रैंक होती थी, मतलब कि जो कि घुड़सवार की रैंक होती थी, जिसके पास ज़्यादा घुड़सवार उसकी रैंक उतनी ही ज़्यादा, उसकी सैलरी उतनी ही ज़्यादा। और ये होती थी एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना, ठीक है। अब mansabdari system के फीचर्स बताने, खूबियाँ बतानी क्या है, तो आप सारी बातें ये तो लिख ही दोगे, साथ के साथ लिखनी है आपको। mansabdari system, mansabdari system जो mansabdari system होता था ये फिक्स सैलरी होती थी, क्योंकि यदि आपने अच्छा काम किया तो आपकी वो उससे ज़्यादा सैलरी भी हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी।
ठीक है। और मिलिट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, जैसे कि हमने सवार में देखा कि वो घुड़सवार, तो घुड़सवार कौन होते हैं, जो आर्मी में काम करते हैं, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाती है। यदि आप उतने घोड़े रखोगे तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ जाएगी, तो एक अच्छा काम था। और जो mansabdari system है, ये, ये नहीं है कि मुस्लिमों को दिया जाता था, नहीं, जो राजपूतों को भी दिया जाता था। जो मान सिंह है, जो जोधा बाई के जो भतीजे होते हैं, उनको भी उन्होंने क्या दिया था, एक बड़ी पोस्ट दी थी, एक बड़ी रैंक दी थी, जो कि उस समय में सबसे ज़्यादा थी, जो कि सात हज़ार रैंक थी अकबर के टाइम पीरियड में। तो सात हज़ार रैंक है उन्होंने मानसिंह को दी थी। तो एक राजपूत थी, अफगानों को भी दी और टर्किश को भी और टुरानीज को भी दी उन्होंने, ठीक है। तो अलग अलग पोस्ट है वो अलग अलग लोगों को दे रहे थे, ना कि मुस्लिमों को भी दे रहे, मतलब मुस्लिमों को तो दे ही रहे थे, उसके साथ अलग अलग जो रिलीजन के लोग हैं उनको भी दे रहे थे, ठीक है। इन mansabdari system जो जाट होते थे जिनकी फिक्स रैंक और सैलरी होती थी। तो मैं आपको बता रही हूँ कुछ क्वेश्चन रह जा रहे हैं, कुछ पॉइंट रह जा रहे हैं, तो मैं लास्ट में जब हमारे पूरे सेवन के सेवन चैप्टर हो जाएंगे तो मैं सारे क्वेश्चन आपको मतलब अच्छी तरीके से सारे क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं सारे क्वेश्चन अच्छी तरीके से आपको याद करवा दूंगी। तो ये वीडियो हमारी यहीं ख़त्म होती है। If you like our video तो like share and subscribe my channel. और आपको ये सारे नोट्स हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से जाके ले सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। उसके साथ ही अगले जो वीडियो में हम रीड करेंगे शाहजहाँ के बारे में और जहांगीर के बारे में। Thank you for watching.